हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में css से रिलेटेड बहुत सारी नई चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी। सपोज कीजिए किसी ब्रांड का वेबसाइट आप बना रहे हो और समझ में नहीं आ रहा कि कैसा लोगो बनाना चाहिए, तो ब्रांड के फर्स्ट लेटर को इस तरह से डिज़ाइन कर सकते हैं, ये लोगो का रूप ले लेगा। अब ऐसा डिज़ाइन क्रिएट करने के लिए आपको क्या करना है ज़रा ध्यान से देखिए। इसमें नई चीज़ें आप सीखोगे, जैसे कि ग्रेडियंट बॉर्डर क्रिएट करना, एक सेंटर शुरू करके बंद कीजिए, फिर डेवलपमेंट क्लास का वैल्यू मेन, ये रहा स्टाइल। यहाँ पे मेन को ऐसे सेलेक्ट कीजिए और ज़रूरत के अनुसार विड्थ हाइट सेट कर लीजिए, जैसे width two hundred pixel, height set कर दीजिए वन ट्वेंटी पिक्सल। उसके बाद इसमें शैडो सेट कर दीजिए, box hyphen shadow zero pixel, zero pixel, ten pixel, sharp D D D. देखिए टेस्टिंग करने पे ऐसा दिखा। मेरा पेज जूम है इसलिए इतना बड़ा दिख रहा है, लेकिन आप विड्थ हाइट दोगे इतना तो इतना बड़ा नहीं दिखेगा, तो उसको इग्नोर कर सकते हैं। अब इसके अंदर बॉर्डर को डिज़ाइन करेंगे तो आपने देखा होगा लेफ्ट में बॉर्डर था और राइट में। सो इसके अंदर दो डिव एलिमेंट को क्रिएट कीजिए ऐसे। जो पहला डिव एलिमेंट है उसमें क्लास का वैल्यू दीजिए लेफ्ट और दूसरे डिव एलिमेंट में क्लास का वैल्यू दीजिए राइट। अब यहाँ पे आइए css में और लेफ्ट को सेलेक्ट कीजिए, इसका विड्थ आप डिफाइन कर दो ट्वेंटी पिक्सल, हाइट डिफाइन कर दीजिए वन ट्वेंटी पिक्सल। वो जो आप ग्रेडियंट बॉर्डर देख रहे थे वो ग्रेडियंट था। सो ग्रेडियंट अप्लाई करने के लिए बैकग्राउंड को शुरू करके बंद करेंगे और फिर यहाँ पे आप कलर का नाम डिफाइन कर दो रेड हाइफन ब्लू, तो ऑटोमेटिक बैकग्राउंड कलर फिल हो जाएगा रेड और ब्लू में। टेस्टिंग करते ये देखिए ऐसा दिखा। मुझे लेफ्ट में इसे फिक्स करना है तो सबसे पहले इसका लेयर अनलॉक करेंगे। लेयर अनलॉक करने के लिए पोजीशन का इस्तेमाल कीजिए और एब्सोल्यूट डिफाइन कीजिए। लेफ्ट से ज़ीरो ताकि सबसे बाएं चला जाए और टॉप से ज़ीरो ताकि सबसे ऊपर से नीचे की दिशा में दिखे। यहाँ देखिए ऐसा दिखा, लेकिन ये बॉडी के अनुसार टॉप और लेफ्ट में गया। मुझे डब्बा के अनुसार टॉप लेफ्ट में इसे रखना है तो इसका जो डब्बा होगा उसमें पोजीशन प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे और इसका वैल्यू डिफाइन कर देंगे रिलेटिव। टेस्टिंग करते हैं, ये देखिए ऐसा दिखाई दिया। इसके आगे की एजुकेशन प्राप्त करने से पहले एटलीस्ट हमारी वेबसाइट पे जाकर सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग पे क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारे ऑनलाइन क्लासेस के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मिल सके। इसमें जो भी आप पढ़ोगे सब में वेबसाइट, सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन को स्टेप बाय स्टेप डेवलप करना सिखाया जाएगा आपको। अब आ जाइए यहाँ पे राइट को डिज़ाइन करते हैं। सेम कोड कॉपी पेस्ट कर लीजिए और लेफ्ट की जगह यहाँ राइट कर दीजिए राइट। ये राइट की दिशा से दिखना चाहिए इसलिए राइट प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे और इसका वैल्यू जीरो डिफाइन कर देंगे। टेस्टिंग करने पे ये देखिए ऐसा दिखा। अब इसके बीच में एम राइट करना है आपको, तो यहाँ देखिए जो राइट वाला डिव होगा उसके बाद एच वन को शुरू करके बंद करेंगे। जिस वेबसाइट का लोगो या जिस ब्रांड का लोगो बनाना चाहते हैं उसका फर्स्ट लेटर राइट कर देंगे और फिर यहाँ पे एच वन को सेलेक्ट कीजिए और थोड़ा सा फॉन्ट साइज इंक्रीज कर दीजिए, जैसे मैंने हंड्रेड पिक्सल डिफाइन किया। ये देखिए लोगो डिज़ाइन हो गया अच्छी तरह से। इसके बाद जानिए कि css में डिज़ाइन को फोर्स कैसे करते हैं। यहाँ देखिए Wap institute dot com defined है और इनलाइन स्टाइल शीट से कलर और फॉन्ट साइज डिफाइंड है। अगर मैं यहाँ पे एच वन को सेलेक्ट करके इसका कलर चेंज करना चाहूँ ब्लू, तो क्या चेंज होगा? नहीं, क्योंकि इंटरनल स्टाइल शीट से ज़्यादा प्रायोरिटी यानी कि ज़्यादा वैल्यू पहले इनलाइन स्टाइल शीट को दिया जाता है। आप चाहते हो कि इसकी प्रायोरिटी ख़त्म हो जाए तो इसके ठीक पहले important कंडीशनल कीवर्ड ऐड कर सकते हैं। अब मैं रन करता हूँ, ये देखिए कलर चेंज हो गया। जरा अगली फंक्शनैलिटी को देखिए, मुझे डब्ल्यू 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 के पहले एच टी टी पी को ऐड करना है सी एस एस के माध्यम से, तो ये कैसे होगा? तो डब्ल्यू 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 के पहले ऐड करना है, इसलिए हम एच वन में बिफोर स्यूडो एलिमेंट का इस्तेमाल करेंगे। इसका मतलब ये जो एच वन में कंटेंट है इसके पहले कोई चीज़ को हम कंट्रोल कर सकते हैं। मुझे इसके पहले किसी चीज़ को लिखना है तो सी एस एस में लिखने के लिए कंटेंट प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करते हैं। जो आपको लिखना है वो आप यहाँ पर डिफाइन कर दो। जैसे मुझे ये लिखना था तो मैंने ये डिफाइन कर दिया। ज़रा टेस्टिंग करते हैं, ये देखिए ऐड हो गया। अगर इसका कलर चेंज करना है तो यहीं पे कलर प्रॉपर्टी को डिफाइन करेंगे और कलर डिफाइन कर देंगे। ये देखिए, इतना करने के बाद आप Facebook dot com slash wap institute को ओपन करके रिव्यूज़ पे क्लिक करो ताकि आपको हमारे ऑनलाइन प्रीमियम स्टूडेंट्स के ऑनेस्ट रिव्यू जानने को मिले। वीडियो में परफेक्शन लगाओ तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करें। WAP Institute के वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।